Hello students, welcome again to our YouTube channel. पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था vectors क्या होते हैं, vectors की टाइप पढ़ी थी, कुछ बेसिक पार्ट किया था हमने। आज हम आगे करेंगे addition of vectors, triangle law of vectors और parallelogram law of vectors. उसके बाद फर्स्ट एक्सरसाइज जो है vectors की, उसके क्वेश्चन भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एडिशन ऑफ vectors से। Addition of vectors. Addition of vectors के दो तरीके से हो सकता है। फर्स्ट टाइप है triangle law of vector addition. Triangle law of vector addition. Triangle law of vector addition क्या कहता है, अगर दो कोई भी वेक्टर हैं, मान लिया एक ये ए वेक्टर है हमारे पास और ये बी वेक्टर है। अगर कोई भी दो वेक्टर हैं ए और बी, अगर इन्हें हमें जोड़ना है, इनका सम लिखना है, तो कैसे लिखेंगे ट्रायंगल लॉ की हेल्प से। देखिए मैं लिख देता हूँ ट्रायंगल लॉ की डेफिनेशन क्या है। If two vectors are represented by two sides of triangle, if two vectors are represented by two sides of a triangle taken in order, then their sum is represented by the third side of triangle taken in opposite order. अगर कोई भी दो vectors हैं उन्हें हम रिप्रेजेंट करते हैं दो साइड्स ऑफ ट्रायंगल से, तब उनका सम जो होगा वो ट्रायंगल की थर्ड साइड दिखाएगी और वो भी अपोजिट ऑर्डर में। देखिए कैसे, ये दोनों वेक्टर हैं, अगर हम A vector plus B vector लिखते हैं तो एक थर्ड वेक्टर मान लिया रिजल्टेंट वेक्टर are आएगा। वो कैसे लिखना है देखिए, फर्स्ट वेक्टर हमने लिख लिया ए, जैसा हमें दिया गया था यहाँ पे वैसा के वैसा। अब जो सेकंड वेक्टर है बी, उसकी टेल जो इनिशियल पॉइंट है वो इसके टर्मिनल पॉइंट पे रखेंगे। सेकंड वेक्टर की टेल फर्स्ट वेक्टर के हेड पे रख देंगे यहाँ पे, ऐसे का ऐसे ऐसे ये। अब इसको यहाँ से मिला देंगे, ये होगी थर्ड साइड ऑफ ट्रायंगल। ये जो हमारा ट्रायंगल बन गया, अब देखिए हम ऐसे चल रहे हैं, ए वेक्टर ये हो गया, बी वेक्टर ये हो गया। मान लिया ये ओ पॉइंट है, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है। अब देखिए two vectors are represented by two sides of a triangle. दो वेक्टर हैं, ये दोनों रिप्रेजेंट कर दिए हमने दो साइड ऑफ ट्रायंगल से। तब उनका जो सम होगा, इन दोनों का सम मतलब A vector plus B vector जो होगा वो कैसे होगा, जो थर्ड साइड होगी ट्रायंगल की वो रिप्रेजेंट करेगी इन दोनों का सम। और कैसे रिप्रेजेंट करेगी, taken in opposite order. Opposite order का मतलब हम यहाँ से चले थे ओ ए ए बी ऐसे आएंगे, यहाँ से ऐसे ऐसे जाते हैं सीधे, तो अपोजिट ऑर्डर कैसे होगा, ओ ए ए बी। अब कैसे अपोजिट ऑर्डर कैसे होगा, ओ से बी जाएंगे तब ऐसे जाएंगे तब तो सीधा रहेगा, अब ऐसे जाएंगे तब क्या होगा, अपोजिट ऑर्डर। तो क्या होगा, O A plus O B या A vector plus B vector हमारे पास क्या होगा, ये जो साइड होगी ये O A vector plus A B vector, इन दोनों का सम क्या लिखेंगे, ओ बी वेक्टर। तो ये है हमारा triangle law of vector addition. यहाँ से चले थे ऐसे जाएंगे और फिर अपोजिट डायरेक्शन में चलना है यहाँ से, जैसे ऐसे नहीं जाना, दो साइड तक तो ऐसे चलेंगे, फिर जो थर्ड साइड है वो अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे चलेंगे। ओ ए प्लस ए बी, फिर ये अपोजिट, बी ओ नहीं लिखना, अपोजिट लिखना ओ बी, ठीक। तो ये था triangle law of vector addition, बिल्कुल इजी है। अगर दो साइड कोई भी वेक्टर की, दो वेक्टर हैं कोई भी, वो ट्रायंगल की दो साइड को रिप्रेजेंट करें तो थर्ड साइड जो होगी वो अपोजिट डायरेक्शन में अपोजिट ऑर्डर में लेंगे, वो उनका सम रिप्रेजेंट करेगी। अब देखिए next, parallelogram law of vector addition. अगर आपको triangle law of vector addition समझ आ गया तो parallelogram law of vector addition भी बिल्कुल इजी है। Triangle law of vector addition के ऊपर आपकी एक्सरसाइज में क्वेश्चन है, पैरेललोग्राम लॉ पे नहीं है।
देखिए पैरेललोग्राम लॉ क्या कहता है, अगर कोई भी दो वेक्टर हैं, एक ए वेक्टर है मान लिया ये, और एक हमारे पास बी वेक्टर है ये, कोई भी दो वेक्टर हैं, तो parallelogram law of vector addition कैसे लगाएंगे। देखिए जो पहला वेक्टर है वो हॉरिजॉन्टल वेक्टर है, उसे लिखेंगे ए वेक्टर, ये हो गया। अब पहले की टेल पे दूसरे की टेल रखेंगे, पहले वेक्टर की टेल पे दूसरे वेक्टर की टेल रखेंगे, ये मान लिया ओ पॉइंट हो गया हमारे पास, ठीक है। पहले वेक्टर की टेल पे दूसरे वेक्टर की टेल रखेंगे। Triangle law of addition में क्या था, पहले वेक्टर के हेड पे दूसरे की टेल रखेंगे, ये बात आप याद रखना। अब क्या करेंगे, पैरेललोग्राम को कंप्लीट कर देंगे। ये पैरेललोग्राम कंप्लीट कर दिया मैंने, ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, ठीक है। अब parallelogram law of vector addition कहता है इन दोनों वेक्टर का अगर हमें सम करना है तो जो ये डायगोनल होगा इन दोनों की टेल से निकलेगा वो डायगोनल इनका सम होगा, वो डायगोनल इनका सम होगा। मान लिया ये कोई भी सी वेक्टर है और ये पॉइंट हमने डी मान लिया, तो A vector plus B vector अगर हमें लिखना है तो क्या होगा, वो एक सी वेक्टर। जो डायगोनल होगा पैरेललोग्राम का वो क्या देगा, इन दोनों का सम देगा। तो A vector plus B vector is equal to OD vector. ये है parallelogram law of vector addition. एक तरह से triangle law of vector addition यही है। पैरेललोग्राम की आमने सामने की जो साइड है वो बराबर होती है, तो ये जो साइड है इसे बी वेक्टर लिख सकते हैं हम, इस साइड को बी वेक्टर लिख सकते हैं। तो अब देखो ओ, ये जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल के अंदर ओ से इस पॉइंट पर जा रहे हैं, फिर इस पॉइंट पर जा रहे हैं, टेकन इन सेम ऑर्डर। अब ये जो OD है ये अपोजिट ऑर्डर में है ना, ये डायरेक्शन हमने दिखा रखी। तो Triangle law of addition क्या कहता है, इन दोनों वेक्टर का सम इसके बराबर होगा। तो ये एक तरह से triangle law of vector addition ही है। तो parallelogram law of vector addition क्या कहता है, एक की टेल पे दूसरे की टेल रखो और जो डायगोनल होगा पैरेललोग्राम का वो क्या देगा, दोनों का एडिशन देगा हमें। तो यही है दोनों एडिशन ऑफ vectors. इन दोनों रूल से हम vectors का क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। अब देखिए कुछ एक्सरसाइज के क्वेश्चन करते हैं। जो भी हमने पिछली वीडियो में बेसिक पढ़ाया था आपको वो आप याद कर लेंगे अच्छे से, उसी के ऊपर क्वेश्चन जो हैं वो बेस्ड हैं।
तो ये हमारे पास मैथमेटिक्स है एलिमेंट का, इसी में से कराएंगे। जो नए सिलेबस में क्वेश्चन है, बिल्कुल नया एडिशन है। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए हमारे पास, अपने साथ लेकर बैठिए आप भी mathematics. If A is a non zero vector, find a scalar k such that mod of k is equal to 1। A कोई भी स्केलर वेक्टर है और हमें दिया गया है k into ए वेक्टर का mod is equal to 1। हमें k find out करना है और a है वो नॉन जीरो वेक्टर है। तो देखिए मोड अलग अलग लिख सकते हैं दोनों का, k का मॉडुलस अलग और a vector का मॉडुलस अलग लिख सकते हैं, is equal to 1। अब क्या करेंगे, k यहाँ पे मल्टीप्लाई है, a यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो डिवाइड में चला जाएगा, हमें तो स्केलर की वैल्यू निकालनी, स्केलर यहाँ पे k है, k is equal to 1 by mod of a vector। हमें तो मोड के की वैल्यू नहीं निकालनी, किसकी निकालनी है, ओनली k की। तो 11th class में हमने पढ़ा है जब मोड खुलेगा तो प्लस माइनस साइन के साथ खुलेगा। तो अगर मोड खोलना है तो इक्वल टू में किसका साइन आ जाएगा, plus minus 1 by mod of a vector। तो ये हो गया हमारा आंसर जो स्केलर की वैल्यू में निकालने के लिए बोली थी। तो ये था आपका फर्स्ट क्वेश्चन, बिल्कुल इजी था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, दूसरे का, जो दूसरे क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है, सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। If a vector is equal to b vector, ये हमें गिवन है, अगर ए वेक्टर बराबर है बी वेक्टर के तो it is true that mod of a vector is equal to mod of b vector। अगर दो वेक्टर इक्वल हैं तो क्या उनका मॉडुलस, उनका मैग्नीट्यूड बराबर होगा? सीधी सी बात है, बराबर होगा by rule of equality. Equal vectors हमने पिछले वीडियो में बताया था कौन कौन से होते हैं, वो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड बराबर होता है और जिनकी डायरेक्शन सेम होती है। मैग्नीट्यूड का मतलब लंबाई, तो अगर दो वेक्टर बराबर हैं, if a vector and b vector are equal then magnitude of a vector and magnitude of b vector are must be equal, must be equal. अगर दो वेक्टर बराबर होंगे तो उनकी लेंथ, उनका मैग्नीट्यूड हमेशा बराबर रहेंगे, ये बात आप याद रखना। अब नेक्स्ट इसका उल्टा पूछ लिया, अगर इसका सेकंड पार्ट है, अगर दोनों की लेंथ बराबर दे दी जाए, दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर दे दिया जाए, मैग्नीट्यूड और लेंथ एक ही बात होती है, पिछली वीडियो में बताया था हमने, तब दोनों वेक्टर बराबर होंगे या फिर नहीं होंगे। ये बात पूछ रहा हमसे, क्या ये बात ट्रू है या फॉल्स है। तो अब देखिए, दो vectors इक्वल होने के लिए दो चीज़ ज़रूरी है, एक तो उसका मैग्नीट्यूड और एक उस वेक्टर की डायरेक्शन, तभी दोनों वेक्टर क्या होंगे, इक्वल होंगे। अगर मैं ए वेक्टर और ये बी वेक्टर लिखता हूँ, ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, दोनों की डायरेक्शन सेम है और दोनों की लेंथ भी क्या है, सेम, तभी मैं इन दोनों को इक्वल वेक्टर बोल सकता हूँ। अगर मैं इस बी की डायरेक्शन को यहाँ से ऐसे हटा के यहाँ ऐसे कर दूँ, तब इनका मैग्नीट्यूड तो इक्वल है लेकिन डायरेक्शन इनकी क्या है, अपोजिट है। तब क्या लिख सकता हूँ मैं, A vector is equal to minus of B vector लिखूंगा, क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट होगी तो नेगेटिव साइन किसको शो कर रहा है, डायरेक्शन अपोजिट को। तब इस क्वेश्चन में देखिए, अगर मैग्नीट्यूड बराबर है तो ये दोनों बराबर हो सकते हैं, नहीं, क्योंकि डायरेक्शन भी तो सेम होनी चाहिए, डायरेक्शन की तो बात ही नहीं है यहाँ पर। इसलिए ये बात क्या हो गई हमारे पास, गलत हो गई। अगर दो वेक्टर का मैग्नीट्यूड बराबर है तो वो वेक्टर बराबर नहीं हो सकते, उनकी डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, इसलिए ये बात आप लिख देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है third question, prove that minus of minus of A vector is equal to A vector होगा। ये बात हमें प्रूफ करनी है। ये तो हमें पता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि नेगेटिव नेगेटिव क्या होता है, पॉजिटिव होता है। अब हमें इसे वेक्टर की हेल्प से हमें इसे प्रूफ करना है। प्रूफ कैसे करेंगे, देखिए, मान लिया हमने ये वेक्टर ले लिया, ए वेक्टर है, इसका टर्मिनल, इसका इनिशियल पॉइंट ए है और फाइनल पॉइंट है बी, ठीक है। तो ए वेक्टर किसके बराबर लिया है हमने, ए बी के बराबर ले लिया हमने। अब ए के आगे नेगेटिव साइन लगाना है तो नेगेटिव साइन लगा दो, लेफ्ट हैंड साइड उठा लिया हमने नेगेटिव ऑफ ए वेक्टर। अब इक्वेलिटी बनाए रखने के लिए यहाँ पे भी नेगेटिव साइन लगाएंगे, minus of A B vector.
ठीक है। तो minus of A vector is equal to minus of A B vector. अब देखिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था अगर डायरेक्शन अपोजिट होगी तो क्या साइन आ जाएगा, नेगेटिव साइन आ जाएगा। तो ए बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, बी ए वेक्टर लिख सकता हूँ माइनस ऑफ ए बी को। अगर बी ए की मैं डायरेक्शन चेंज करूंगा, ए बी लिखूंगा तो वापस नेगेटिव साइन आ जाएगा। अभी अभी बताया था डायरेक्शन अगर अपोजिट होगी तो साइन नेगेटिव आ जाएगा। तो ए से बी जा रहा हूँ तो साइन पहले से नेगेटिव, अगर बी से ए आऊँगा तब डायरेक्शन अपोजिट होगी, एक और नेगेटिव आएगा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर बी ए। अब ए के आगे एक और नेगेटिव साइन लगा हुआ तो एक और नेगेटिव साइन लगा देंगे। अब क्या हो गया, एक और नेगेटिव साइन यहाँ पे भी लग जाएगा, minus of B A vector, minus of minus of A vector किसके बराबर हो जाएगा। अभी फिर इसकी डायरेक्शन पलट देंगे हम, पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी वेक्टर प्लस का हो जाएगा। अभी फिर से वही अपोजिट डायरेक्शन वाली बात, तो minus of minus of A B आ गया, minus of minus of A vector, और ए बी हमने किसके इक्वल लिया था, ए वेक्टर के। तो ये हमारी बात प्रूफ होगी, hence proof minus of minus of A किसके बराबर आ गया हमारे पास, ए वेक्टर के बराबर आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब चलिए नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है जहाँ पे ए बी वेक्टर ए दे रखा है और बी सी वेक्टर बी दे रखा है। ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम हमने बना ली, ए बी वेक्टर ए दिया है, बी सी वेक्टर बी दिया है। तो हमें प्रूफ करना है ए सी वेक्टर किसके बराबर होगा, A vector plus B vector की, और बी डी वेक्टर किसके बराबर होगा, B vector minus A vector के। तो चलिए करते हैं प्रूफ। फर्स्ट ये देखते हैं AC in triangle ABC, in triangle ABC, ABC triangle के अंदर देखिए Triangle law of addition हम लगा के दिखाएंगे आपको क्वेश्चन में कैसे triangle law of addition use करते हैं। ए बी सी ये ट्रायंगल है, ये वेक्टर है ए बी और ये वेक्टर है B C. Vector A B के ये जो हेड है यहाँ पे वेक्टर बी सी की टेल रखी हुई है। अब देखिए ए बी सी में ऐसे चल रहे हैं तो A B vector plus B C vector, इन दोनों का सम ट्रायंगल की थर्ड साइड देगी, ए सी देगी। ए सी वेक्टर के बराबर होगा और अपोजिट डायरेक्शन में ए सी, ए से सी जा रहे हैं तो अपोजिट है, अगर सी से ए आएंगे तो इसी डायरेक्शन में होगी। A B C A, A B C A, अगर ऐसे नहीं आना हमें, कैसे आना है, ए से बी, बी से सी, फिर अपोजिट डायरेक्शन लेनी, ये डायरेक्शन नहीं ये लेनी है हमें Triangle law of addition के लिए। तो देखिए by triangle law of By triangle law of addition. Triangle law of addition से देखिए जो AB vector है प्लस BC vector हमारे पास किसके बराबर होगा, AC vector के बराबर होगा। AB की हमें A दे रखी है, BC vector की B vector is equal to AC vector. तो ये हमारी पहली जो चीज़ थी AC is equal to A plus B, वो होगी proof by triangle law of addition से। अब सेकंड प्रूफ करते हैं BD is equal to B vector minus A vector. इसे कैसे करेंगे अब देखिए, BD चाहिए, अब हमें इसको मिटा लेते हैं, B से D diagonal बना देते हैं, B से D। अब ट्रायंगल ले लेते हैं ABD। कौन सी ट्रायंगल ले लेते हैं, ABD। In triangle ABD, ABD के अंदर अब देखिए हम A से B जाएंगे, B से D। अब हमें ये जो थर्ड साइड है ये क्या लेनी है, अपोजिट इस डायरेक्शन में लेनी है। और ये क्या दे रखी है B, क्योंकि पैरेललोग्राम की आमने सामने की साइड जो होती हैं वो इक्वल होती हैं। ABD में ऐसे जाएंगे, AB plus BD is equal to किसके बराबर होगी, AD के बराबर होगी। तो by triangle law of addition AB plus BD vector हमारे पास किसके बराबर होगा, ऐसे जा रहे हैं, अब ऐसे नहीं जाना, ऊपर की तरफ अपोजिट डायरेक्शन में जाना है, तो क्या हो जाएगा AD, D से A नहीं A से D vector. तो AB vector में क्या गिवन है, A given है, प्लस BD हमें दिखाना है किसके बराबर, B minus ए के। AD कितनी हमारे पास B है, तो यहाँ पे AD की भी वैल्यू लिख लेते हैं B vector. तो BD हमारे पास किसके बराबर होगी, BD vector is equal to ये यहाँ से इस साइड चला जाएगा, इक्वल टू में माइनस का हो जाएगा, B vector minus A vector. तो ये हमारा सेकंड रिजल्ट था, वो भी प्रूफ हो गया। अभी नेक्स्ट जो बाकी के 4 क्वेश्चन बच गए वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम करेंगे। तब तक के लिए thank you.